Hello friend, welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाते हैं और यहां पर जाने के बाद आप अपने मोबाइल पर पेज ऐप को डाउनलोड करते हैं, लेकिन पेज ऐप आपके फ़ोन पर डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो पेज ऐप की डाउनलोडिंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आप सही तरीके से पेज ऐप की डाउनलोडिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। जैसे कि प्ले स्टोर पर जाकर पेज ऐप को डाउनलोड करते लेकिन डाउनलोड नहीं हो रहा है, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स पर जाना है और अपने मोबाइल के वाईफाई और मोबाइल के नेटवर्क को चेक करना है। कभी-कभी मोबाइल नेटवर्क या मोबाइल वाईफाई की वजह से आपके ऐप डाउनलोड नहीं होते हैं। दूसरा तरीका है आपको अपने फ़ोन के स्टोरेज को चेक करना है। कभी-कभी स्टोरेज की वजह से आपके फ़ोन पर कोई भी ऐप्स डाउनलोड नहीं होते हैं। तीसरा एंड आखिरी तरीका है फ़ोन की सेटिंग्स पर जाएंगे, आपके फ़ोन में जितने भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स में क्लिक करेंगे। आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा गूगल प्ले स्टोर, इसमें क्लिक करेंगे। नीचे आपको स्टोरेज में क्लिक करेंगे। स्टोरेज में क्लिक करने के बाद नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, क्लियर डाटा एंड क्लियर कैसे। क्लियर कैसे में क्लिक करेंगे, आपके गूगल प्ले स्टोर की जितनी भी टेम्परेरी फाइलें हैं क्लियर हो जाएंगी। इतना करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे, वापस से पे गूगल प्ले स्टोर पर जाकर पेज ऐप को डाउनलोड करेंगे और देख सकते हैं कि आपका गूगल प्ले स्टोर से पेज ऐप की डाउनलोडिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है और ऐप्स डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो ऐसे ही आपको पेज ऐप की डाउनलोडिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।